हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
Congress में शामिल हुए हार्दिक पटेल ने कहा, राहुल ईमानदार हैं। गुजरात के पाटीदार नेता हार्दिक पटेल आधिकारिक तौर पर Congress में शामिल हो गए। उन्होंने मंगलवार को पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी और पार्टी के महासचिव प्रियंका गांधी की मौजूदगी में Congress की सदस्यता ली। गांधीनगर में Congress की एक रैली के दौरान पार्टी में शामिल होने के बाद हार्दिक ने कहा कि वह अब गुजरात के छह करोड़ लोगों के लिए बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। इस दौरान उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ भी की। उन्होंने कहा, Congress अध्यक्ष ईमानदार हैं। लोग मुझसे पूछते हैं कि मैंने Congress और राहुल को क्यों चुना। मैंने राहुल गांधी को चुना क्योंकि वह ईमानदार हैं। वह एक तानाशाह की तरह काम करने में विश्वास नहीं करते। हार्दिक ने इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला भी बोला। उन्होंने कहा कि जब Congress ने पिछले महीने पुलवामा हमले के बाद अट्ठाईस फरवरी को होने वाली अपनी रैली को टालने का फैसला किया तो उस समय प्रधानमंत्री देश भर में रैलियां कर रहे थे। हार्दिक के Congress में शामिल होने के बाद अब अटकलें लगाई जा रही हैं कि हार्दिक जामनगर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। हालांकि इस बात की आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। अभी इस सीट पर BJP काबिज है। पूनमबेन मादमा यहां से सांसद हैं। यहां Congress को दो हज़ार नौ और दो हज़ार चार में जीत मिली थी। इससे पहले यहां BJP के चंद्रेश कोर, कोराडिया को उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच लगातार पांच बार जीत मिली थी। बता दें कि गुजरात विधानसभा चुनाव के बाद से ही हार्दिक के Congress में शामिल होने की अटकलें लगाई जा रही थी। गुजरात विधानसभा चुनाव में हार्दिक ने Congress का समर्थन किया था, जिसके चलते Congress ने राज्य के चुनाव में BJP को कड़ी टक्कर दी थी। Congress ने गुजरात विधानसभा की एक सौ बयासी सीटों में से सतहत्तर सीटों पर जीत दर्ज की थी। हालांकि वह बहुमत के आंकड़े तक पहुंचने में नाकाम रही थी।
माइंड द न्यूज़ room की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।